अक्सर लोगों को शादी के बाद प्यार हो जाता है और वो xtra marital affair के चक्कर में पड़ जाते हैं। फिर मोड़ आता है रिश्तों को नाम देने का, लेकिन ये संभव हो तो कैसे? क्योंकि कहीं महिला तो कहीं पुरुष शादीशुदा होते हैं और ये परिस्थितियां देखकर अगर पुरुष पीछे हट जाए और शादी से इनकार कर दे तो व्यक्ति के लिए और बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाती है। महिला व्यक्ति पर शादी का झांसा देकर रेप या यौन शोषण का मामला दर्ज करा देती है ताकि व्यक्ति शादी के लिए राजी हो जाए। नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। Jharkhand high court ने xtra marital affair को लेकर एक बड़ा फैसला दिया है। जी हां, Jharkhand high court ने xtra marital affair से जुड़े एक मामले में ऐसा फैसला दिया जिससे पुरुषों को बड़ी राहत मिली है। Jharkhand high court ने xtra marital affair में रेप केस दर्ज कराने का आदेश देने से इनकार कर दिया है। जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की कोर्ट ने कहा कि अगर किसी विवाहित महिला ने शादीशुदा मर्द से सहमति से फिजिकल संबंध बनाए हैं तो वो बाद में रेप या यौन शोषण का केस दर्ज नहीं करा सकती। दरअसल Jharkhand high court में देवघर के मनीष कुमार ने अपने ऊपर हुए एफआईआर को रद्द करने की पिटीशन हाई कोर्ट में लगाई थी। उस पर एक महिला ने देवघर के सीजेएम कोर्ट में रेप का मामला दर्ज करवाया था। मनीष पर शादी का झांसा देकर यौन शोषण करने का आरोप था। मनीष ने अपनी अर्जी में कहा कि उसकी महिला यानी याचिकाकर्ता से मुलाकात देवघर में हुई थी। महिला शादीशुदा थी, लेकिन उसने बताया था कि वो अपने हस्बैंड के साथ तलाक लेने के बाद मनीष से शादी कर लेगी। इस बीच दोनों में सहमति से संबंध बन गए, लेकिन शादी से मनीष ने मना कर दिया। महिला ने मनीष के खिलाफ सीजेएम कोर्ट में अर्जी लगाई कि उसने यौन शोषण किया है। Jharkhand high court ने इस मामले में कहा कि शादीशुदा द्वारा शादीशुदा से वायदा करना अवैध है। दोनों ही अगर जानते हैं कि दोनों शादीशुदा हैं तो शादी का वायदा ही गलत है, इसलिए उनके ऊपर आईपीसी की धारा 376 नहीं लगाई जा सकती। कोर्ट ने भी कहा कि शादीशुदा ने सहमति और कंसेंट से संबंध बनाया है, ये रेप की श्रेणी में नहीं आता है। ऐसी ही तमाम खबरें आए दिन हमारे बीच आती रहती है और ऐसी ही खबरों और जानकारियों के लिए आप देखते रहिए aajkikhabar।